विवेचना में आज कहानी जेआरडी टाटा की, जो नहीं चाहते थे कि उन्हें Bharat Ratn दिया जाए। अभिवादन स्वीकार करिए रेहान फ़ज़ल का। कहा जाता है कि टाटा सरनेम गुजराती शब्द टमटा या तीखा से आया है, जिसका अर्थ होता है मसालेदार या बहुत गुस्से वाला। और वास्तव में टाटा घराने के सर्वोच्च पदों पर बैठने वाले ज्यादातर लोग अपने गुस्से के लिए मशहूर रहे हैं। टाटा घराने के संस्थापक और जेआरडी टाटा के चाचा जमशेद जी टाटा के बारे में एक किस्सा मशहूर है कि वो एक बार अपने एक अंग्रेज दोस्त को मुंबई के एक होटल में खाना खिलाने ले गए। होटल के दरवाजे पर खड़े दरबान ने कहा, आपके दोस्त का हम स्वागत करते हैं, लेकिन आपको हम होटल के अंदर नहीं आने दे सकते, क्योंकि ये होटल सिर्फ यूरोपियंस के लिए ही है। उसी शाम जमशेद जी ने गुस्से में तय किया था कि वो एक ऐसा होटल बनाएंगे जो भारत की शान होगा और जहां पूरी दुनिया के पर्यटक आया करेंगे। इस तरह 1903 में बंबई बंदरगाह के सामने ताजमहल होटल का उदय हुआ। जेआरडी टाटा के पिता आरडी टाटा जमशेद जी टाटा के चचेरे भाई। जेआरडी को उनके नजदीकी लोग जे कहकर पुकारते थे। जेआरडी की मां चूंकि फ्रेंच थी, इसलिए उनके घर में फ्रेंच बोली जाती थी। जेआरडी को बचपन से ही जहाज में उड़ने की दीवानगी थी। जहाज उड़ाने के लिए पायलट का लाइसेंस पाने वाले वो पहले भारतीय थे। जेआरडी की जीवनी beyond the last blue mountain में आर एम लाला लिखते हैं। लंदन टाइम्स के 19 नवंबर उन्नीस सौ उनतीस के अंक में आगा खां की तरफ से एक विज्ञापन छपा, जिसमें कहा गया था कि जो भारतीय इंग्लैंड से भारत या भारत से इंग्लैंड की अकेले हवाई जहाज से यात्रा करेगा, उसे 500 पाउंड इनाम में दिए जाएंगे। टाटा ने यह चुनौती स्वीकार की, लेकिन उन्हें इस मुकाबले में अस्पी इंजीनियर ने हरा दिया, जो बाद में भारत के वायुसेना अध्यक्ष बने। 15 अक्टूबर 1932 को जेआरडी ने कराची हवाई अड्डे से हवाई डाक लेकर अहमदाबाद और उसके आगे बंबई के लिए उड़ान भरी। बाद में टाटा ने अपने जीवनीकार आर एम लाला को बताया, हमारे पास हवा या जमीन पर हमारी मदद के लिए कोई नेविगेशनल एड नहीं थी और न ही हमारे पास रेडियो था।
बंबई में कोई हवाई अड्डा तक नहीं था। हम जुहू के सपाट इलाके में जहाज लैंड कराते थे। जब कभी मौसम बहुत खराब होता था तो हम विमान को पूना ले जाते थे और यरवडा जेल के अहाते में उसे उतारते थे। जब हमने टाटा एयरलाइन शुरू की तो हमारे पास सिर्फ दो विमान, तीन पायलट और तीन मैकेनिक थे। जेआरडी को तेज गति से कारें चलाने का भी शौक था। शायद इसी वजह से उनकी अपनी भावी पत्नी थैली से मुलाकात हुई। हुआ यह कि उन्होंने अपने नीले रंग की बुगाती कार से पैडर रोड पर एक एक्सीडेंट कर दिया और पुलिस ने उनके खिलाफ एक केस दर्ज कर लिया। इससे बचने के लिए वो उस समय बंबई के चोटी के क्रिमिनल लॉयर जैक विकाजी के यहां गए, जहां उनकी मुलाकात विकाजी की भतीजी थैली से हुई। कुछ समय बाद दोनों ने विवाह कर लिया। जेआरडी और थैली अपने हनीमून के लिए दार्जिलिंग गए और वो भी जाड़े में। जिस दिन वो वहां से कार से वापस आ रहे थे, बंगाल के गवर्नर सर स्टैनली जैक्सन भी कार से कलकत्ता लौट रहे थे। जब उनकी कारों का काफिला गुजरने वाला था तो पुलिस ने टाटा की कार को रोक दिया। गिरीश कुबेर अपनी किताब Tata's how a family built a business and a nation में लिखते हैं, उस दिन बहुत सर्दी थी। इसके बावजूद जेआरडी की कार को एक घंटे से भी अधिक समय तक रोके रखा गया। उन्होंने व उनकी पत्नी ने इसका विरोध करने की योजना बनाई। जैसे ही गवर्नर की कार वहां पहुंची, थैली उसके सामने जाकर खड़ी हो गई। जेआरडी गवर्नर की कार की खिड़की के पास पहुंचकर जोर से चिल्लाए, आप अपने आप को समझते क्या हैं जो आपने इतनी भयानक सर्दी में एक घंटे से 500 लोगों, औरतों और बच्चों को रोक रखा है। You damn fool. सुंदर थैली की जिंदगी ताउम्र अपने पति के इर्द गिर्द गुजरी, लेकिन जेआरडी की दूसरी महिलाओं में रुचि हमेशा रही। 80 की उम्र में भी जब कोई सुंदर चेहरा उनके आसपास नजर आ जाता था तो जे की आंखों में चमक आ जाया करती थी। मशहूर नेता मीनू मसानी के बेटे जरीर मसानी अपनी आत्मकथा and all is said memoir of the home divided में लिखते हैं, मेरे माता-पिता टाटा दंपति के घर के पास रहते थे और मीनू टाटा के एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट के तौर पर काम करते थे। जेआरडी की शादी सुखद नहीं थी। वो अपनी पत्नी के प्रति वफादार नहीं थे। उनके फ्रेंच व्यक्तित्व और एक्सेंट या लहजे की वजह से बहुत सी सुंदर महिलाएं उनकी तरफ आकर्षित होती थी। बाद में मुझे पता चला कि उनमें से एक मेरी मां भी थी, लेकिन इसके बावजूद जेआरडी ने कभी भी अपनी पत्नी को छोड़ने के बारे में नहीं सोचा।
सिर्फ चौंतीस साल की उम्र में जे को पूरे टाटा समूह की जिम्मेदारी सौंप दी गई। अपने कर्मचारियों का ध्यान रखने के जेआरडी के बहुत से किस्से मशहूर हैं। इन्फोसिस के प्रमुख एनआर नारायण मूर्ति की पत्नी सुधा मूर्ति बताती हैं कि उन्होंने इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस से स्नातक की डिग्री लेने के बाद टाटा की कंपनी टेलको में इंजीनियर की नौकरी का इश्तेहार देखा, जिसमें लिखा था कि सिर्फ पुरुष इंजीनियर ही इस पद के लिए आवेदन भेज सकते हैं। सुधा ने तुरंत जेआरडी को एक पोस्टकार्ड लिखा, जिसमें उन्होंने इस इश्तेहार के लिए उनकी कंपनी को पुरातनपंथी बताया। जेआरडी ने तुरंत हस्तक्षेप किया और उनको तार भेजकर न सिर्फ इंटरव्यू के लिए बुलाया गया, बल्कि वो टाटा शॉप फ्लोर पर काम करने वाली पहली महिला इंजीनियर भी बनी। आठ साल बाद एक दिन वो बॉम्बे हाउस की सीढ़ियों पर जेआरडी के सामने पड़ गई। जेआरडी इस बात से परेशान हुए कि वो अकेली हैं और उनके पति उन्हें लेने नहीं आए हैं और रात हो रही है। जेआरडी तब तक उनके साथ खड़े होकर उनसे बतियाते रहे जब तक उनके पति नारायण मूर्ति उन्हें लेने नहीं आ गए। टाटा के प्रति सम्मान दिखाने के लिए सुधा मूर्ति अभी तक अपने दफ्तर में टाटा की तस्वीर रखती है। टाटा की सादगी के भी बेइंतहा किस्से मशहूर हैं। हरीश भट्ट अपनी किताब टाटा लोग में लिखते हैं, कई बार अपने दफ्तर जाने के रास्ते में वो बस स्टॉप पर बस का इंतजार कर रहे अपने कर्मचारियों को अपनी कार में लिफ्ट दिया करते थे। भारत की आज़ादी के बाद जेआरडी ने भारत के लिए बहुत ऊंचे सपने देखे थे। सामाजिक तौर पर वो नेहरू गांधी परिवार के बहुत नज़दीक थे, लेकिन उनके समाजवादी आर्थिक मॉडल से उन्हें घोर आपत्ति थी। अगस्त उन्नीस सौ तिरपन में सरकार ने सभी नौ निजी हवाई कंपनियों का राष्ट्रीयकरण कर उसका एयर इंडिया इंटरनेशनल और इंडियन एयरलाइंस में विलय कर दिया। जे को इससे बहुत धक्का पहुंचा, लेकिन गनीमत ये रही कि उन्हें एयर इंडिया का अध्यक्ष नियुक्त किया गया। एयर इंडिया के चेयरमैन के तौर पर उसके कामकाज में जे की दिलचस्पी इतनी होती थी कि वो एयरलाइंस की खिड़कियों के पर्दे तक चुनने के लिए भी खुद जाते थे। गिरीश कुबेर लिखते हैं, एक बार उन्होंने एयर इंडिया के प्रबंध निदेशक केसी बाखले को पत्र लिखा था, अगर आप खाने में अधिक अल्कोहल वाली बियर परोसते हैं तो पेट भारी हो जाता है, इसलिए हल्की बियर सर्व कीजिए। मैंने नोट किया है कि हमारे जहाजों की कुर्सियां ढंग से पीछे नहीं मुड़ती हैं, कृपया उन्हें ठीक करवाइए। यह भी सुनिश्चित करिए कि जब भोजन परोसा जाए तो विमान की सभी लाइट्स ऑन रहें ताकि हमारी कटलरी उनकी रोशनी में चमक सके।
उनको पता था कि वो पैसा खर्च करने के मामले में विदेशी एयरलाइंस का मुकाबला नहीं कर सकते, इसलिए उनका जोर हमेशा सर्विस और समय की पाबंदी पर रहता था। इस बारे में एक दिलचस्प किस्सा यूरोप में एयर इंडिया के रीजनल डायरेक्टर रहे नारी दस्तूर सुनाया करते थे। उस जमाने में दिन में 11 बजे एयर इंडिया की फ्लाइट जिनीवा में लैंड करती थी। एक बार मैंने एक स्विस व्यक्ति को दूसरे व्यक्ति से समय पूछते सुना। उस शख्स ने खिड़की के बाहर देखकर जवाब दिया, ग्यारह बज चुके हैं। पहले व्यक्ति ने पूछा, तुम्हें कैसे पता? तुमने घड़ी की तरफ तो देखा ही नहीं। जवाब आया, एयर इंडिया के विमान ने अभी अभी लैंड किया है। इंदिरा गांधी की शादी में उनके पिता जवाहरलाल नेहरू ने जे और उनकी पत्नी को इलाहाबाद आमंत्रित किया था। शुरू में इंदिरा गांधी उन्हें पसंद करती थी, लेकिन जैसे जैसे उनका झुकाव समाजवाद की तरफ होने लगा, उनके और जे के संबंधों में दूरी आ गई। बाद में जब भी जेआरडी उनसे मिलने जाते, वो या तो खिड़की के बाहर देखने लगती या अपनी डाक खोलने लगती। इंदिरा गांधी से उनका वैचारिक विरोध भले ही रहा हो, लेकिन उन्होंने जे को हमेशा एयर इंडिया से जुड़े रहने दिया। उनको एयर इंडिया से निकाला इंदिरा गांधी के बाद प्रधानमंत्री बने मोरारजी देसाई ने। उनको इसकी कोई पूर्व सूचना नहीं दी गई। इसकी खबर उन्हें पीसी लाल से मिली, जिन्हें उनकी जगह एयर इंडिया का अध्यक्ष बनाया गया था। टाटा के साथ सरकार के बर्ताव के विरोध में उस समय एयर इंडिया के प्रबंध निदेशक के जी अप्पुस्वामी और उनके नंबर दो नारी दस्तूर ने इस्तीफा दे दिया। एक बार उनके जीवनीकार आर एम लाला ने उनसे पूछा था कि भारत के आर्थिक मामलों में उनका सबसे बड़ा योगदान क्या है, तो उनका जवाब था, मैं नहीं समझता कि मैंने भारत की अर्थव्यवस्था में कोई खास योगदान दिया है सिवाय नैतिक मूल्यों के। मेरा मानना है कि नैतिक जीवन आर्थिक जीवन का एक हिस्सा है। जाने माने आर्थिक पत्रकार टी एन नायनन भी कहते हैं कि टाटा समूह ने एक आध बार मूल्यों से भले ही समझौता किया हो, क्योंकि भारत के वर्तमान कानूनों के तहत पूरी ईमानदारी से काम करना उतना आसान काम नहीं है, लेकिन मोटे तौर पर टाटा समूह ने नैतिक मूल्यों को छोड़े बिना अपना काम किया है। टाटा को ताउम्र अपनी किताबों, कविताओं, फूलों और पेंटिंग से प्यार रहा। उनकी इतिहास में बहुत रुचि थी, खासकर ग्रीक, रोमन और नेपोलियन के आसपास के फ्रेंच इतिहास में। अमेरिका के पूर्व विदेश मंत्री हेनरी किसिंजर से उनकी नजदीकी दोस्ती थी। दोनों एक दूसरे को पत्र लिखा करते थे, लेकिन किसिंजर टाटा के जीते जी कभी भारत नहीं आए।
जेआरडी टाटा को याद करते हुए उन्होंने कहा था, मैंने अंतर्राष्ट्रीय मंच पर बहुत से लोगों से मुलाकात की है, लेकिन मुझे जेआरडी की टक्कर के लोग कम मिले हैं। एक ज़माने में फ्रांस के राष्ट्रपति रहे जाक शिराक भी जेआरडी के दोस्त थे और कई निजी मसलों पर उनकी सलाह लेते थे। जे की याददाश्त गजब की थी। उनका अपना कोई बच्चा नहीं था। गिरीश कुबेर लिखते हैं, एक बार उनसे पूछा गया था, क्या आपको कभी अपने उत्तराधिकारी की कमी नहीं महसूस हुई जो आपके बाद आपकी विरासत को आगे बढ़ा सके? जे का जवाब था, मैं बच्चों को प्यार करता हूं, लेकिन मैंने कभी भी किसी बेटे या बेटी को अपने उत्तराधिकारी के रूप में नहीं देखा। जेआरडी टाटा को भारत के सर्वोच्च नागरिक सम्मान Bharat Ratn और फ्रांस के सबसे बड़े नागरिक सम्मान लेजन ऑफ ऑनर से सम्मानित किया गया। जब रतन टाटा ने उन्हें खबर दी कि उन्हें Bharat Ratn के लिए चुना गया है, तो जे की त्वरित टिप्पणी थी, ओ माय गॉड, मुझे क्यों? क्या हम इसे रोकने के लिए कुछ नहीं कर सकते? ये सही है, मैंने कुछ अच्छे काम किए हैं, देश को नागरिक उड्डयन दिया है, उसका औद्योगिक उत्पादन बढ़ाया है, बट सो what, ये तो कोई भी अपने देश के लिए करता। रेहान फ़ज़ल, बीबीसी, दिल्ली।